जय Maa Baglamukhi. कई बार आपने देखा होगा कि हम सभी के घरों में छोटे छोटे बच्चे होते हैं। बच्चे बाल रूप में जब होते हैं, हमारे शास्त्रों में भी बताया गया है कि बालक बड़े हठी होते हैं। कोई कोई बालक आपने देखा होगा, वो बहुत ज़िद्दी होते हैं और उसको आप कितना भी समझा लो, वो अपनी ज़िद नहीं छोड़ते, गुस्सा हो जाते हैं। ऐसे बच्चे जो काफ़ी ज़िद्दी टाइप के होते हैं, ज़्यादा क्रोध करते हैं माता पिता का कहना नहीं मानते। ऐसे बच्चों के लिए कई बार बच्चे छोटी छोटी बातों को मनवाने के लिए जिद करते हैं और यही आदत उनकी धीरे धीरे बड़ी होती जाती है। ऐसे में अक्सर माता पिता काफ़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। माता पिता परेशान रहते हैं, वो सोचते हैं कि बालक ऐसे जिद करता है, चलो अब तो छोटा है। जब वो छोटा होता है तो उसकी जिद भी छोटी होती है, जिसको माता पिता पूर्ण करने में सक्षम भी होते हैं, लेकिन कुछ माता पिता सक्षम भी नहीं होते। ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो अपने बच्चे की जिद पूरी नहीं कर सकते, उनकी अवस्था, उनकी कंडीशन ऐसी नहीं होती जो अपने बालक की जिद को पूर्ण वो कर सके, चाहते हुए भी नहीं कर सकते। बच्चों को अच्छे से समझने और समझाने से उनकी जिद कम हो सकती है। अगर कोई बच्चा ज़्यादा जिद्दी है, गुस्सा काफ़ी करता है, चिड़चिड़ा हो गया है और अत्यधिक क्रोध वो करता है माता पिता या अन्य बड़े लोगों की बातों को नहीं सुनता, ज़मीन पर लोट लगाता है, वो रूस जाता है। जब माता पिता उसको समझाते हैं, उसको हनुमान जी के बाएं पैर का सिंदूर हर मंगलवार और शनिवार को उसके मस्तक पर सिंदूर से तिलक लगाएं। हनुमान जी को बल और बुद्धि का दाता माना जाता है तथा हनुमान जी से कामना करें कि हमारा बालक जो ये जिद्दी है, हठी हो गया है, इसको सद्बुद्धि दे। इससे बालक कुछ ही समय बाद जिद करनी छोड़ देगा तथा उसको सद्बुद्धि हनुमान जी महाराज देंगे। जय श्री बालाजी, जय माँ लक्ष्मी।